हेलो दोस्तों, आप सभी क्या क्या बार फिर्टर स्वागता है हमारे यूट्यूब चैनल दपूर कानेवल पर आज हम आपको बहुत ही टेस्टी और आसान मखानी की खीर बना कर दिखाएंगे और साथ ही में एक बहुत इंपोर्टेंट टिप बेंगे तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें इस वीडियो को भी प्लीज लाइक करें और हमारे चैनल को भी जरूर सब्स्वाइब करें तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसके लिए हम पैन में एक चमच घी डालेंगे और उसे गरम होने देंगे घी अब गरम हो चुका है अब हम इसमें एक कप मखाने डालेंगे और उसे हलका रोस्ट कर लेंगे मखानों को हमने हलका रोस्ट कर लिया है अब हम इसे निकाल लेंगे हमने माखाने निकाल लिये हैं अब हम इसमें एक चमच और घी डालेंगे और उसे हलका गरम होने देंगे अब हम इसमें थोड़े कटेवे ड्राइफ्रूट डालेंगे और इसे भी हलका रोस्ट कर लेंगे मैंने यहाँ पर थोड़े कटेवे बादाम, काजू और किश्मिष का इस्तिमाल किया है आपके पास जो भी ड्राइफ्रूट्स अवेलेवल हो आप उसका इस्तिमाल करें ड्राइफ्रूट्स हलके रोज सो चुके हैं अब हम इन्हें निकाल लेंगे अब इसी पन में हम साथ स्मвержables डूट डालेंगे और इसमें एकुवाल आने देंगे मैंने यहाँ पर फुल Kीम डूट का इस्तिमाल किया है फुल्कृम डूट डालने से खीर अच्छी बनकी है अब इसमें एक वाल आ चुका है, अब हम इसमें रोस्ट किये हुए मखाने डाल देंगे और दूद को थोड़ा गाड़ा होने तक पकाएंगे अब दूद हलका गाड़ा हो चुका है, और मखानों ने भी दूद को अच्छे से एब्जॉब कर लिया है अब हम इसमें roast कियो है dry fruit डालेंगे और इसी के साथ इसमें आधा चमच इलाई की power डालेंगे और थोड़े से केसर के धागे डालेंगे और इसे थोड़ी दिर चलाएंगे केसर के धागे बिल्कुल optional हैं आप इसकी जगा food color का भी इस्तिमाल कर सकते हैं अब यह हलका पीला दिखने लगा है अब हम इसमें आधा कप चीनी डालेंगे आप चीनी की मातरा अपने स्वाद अनुसार कमजादा कर सकते हैं अब हम इसे तब तक चलाएंगे जब तक दूद थोड़ा और गाड़ा ना हो जाए मैं यहां आपको एक tip देना चाहूँगा अगर आप इसे instantly गाड़ा करना चाहते हैं तो आप इसमें एक चमच कौन फ्लार या उसकी जगा एक चमच कस्टर्ड पाउडर फोड़े से दूद में मिला कर इसमें डाल सकते हैं इन्हें डालने से दूद बहुत जल्दी गाड़ा हो जाएगा और आपके मखाने की खीर बहुत ही जल्दी बनकर रेड़ी हो जाएगी अब इस दूद को हमने 10 मिनट तक चला लिया है अब इसकी कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी हो चुकी है अब हमारे मखानी की खीर बनकर रेड़ी है अगर आपको हमारी रस्पी पसंद आई हो तो आप इसे एक बार जरूर ट्राइ करें इस वीडियो को भी प्लीज लाइप करें हम आपके लिए ऐसे ही इजी और टेस्टी रस्पी लाते रहेंगे तो आप हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्स्वाइब करें अब आप हमें इंस्टाग्राम और फेस्बूक पर भी फॉलो कर सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हैं हमें सपोर्ट करने के लिए थैंक यूँ